प्रोग्राम के शुर्वात हम यहां पर कर रहे हैं असम को आखिरकार उनके नए मुख्यमंत्री मिल गए असम की जनता को नए और नए मुख्यमंत्री बने हैं हेमंत्विष्वा से जड़ी अभी तक आगर जानकारी की मैं बात करूँ कुछ ऐसे जानकारिया मैं अपने दर्शकों को बताने वागा हूं जिसके बारे में शायद वो जानते नहीं होंगे इसके साथ इसाथ आपको मैं यह बताऊंगा कि कि इस तरह से वो बीढ़ी के करीबी नेतां में जाने जाने लगे और उन्होंने बीसीघ्य इंट्री की या और किभी में सबसे पहले बहुत करते हैं कि दरसल अगर बश्वा है वो नए मुख्यमंत्री बनाए गई हैं रसाव 200016 के चुनाओं से पहले साहल 200016 के चुनाओं से पहले हेमंत विश्वा ने बीजेपी का दामन खाम लिया था इस से पहले हेमंत विश्वा कॉंग्रेस पार्टी में थे और चौंकाने वाली बात तो है कि कॉंग्रेस पार्टी में हेमंत विश्वा और राहुल गांदी के बीच अनबन हो गई थी आपको बता आपको बतादों कि हेमंत विश्वा ने कई पदों की जिम्मेदारी समाली है ने विश्वा को काफी राजनीतिक अनुभव है और इस तरह से साथ 2016 के चुनाओं के बाद से हेमंत विश्वा बीजेपी के करीबी नेताउं से जाने जाने लगए और ने विश्वा को आखित्का श्राइब के नतीजे सामने आगे तो इसमें मुख्य मंतरियों को लेकर बीजेपी पी के अंदर ढहा साय देहनों को मिला तौए और यहां के इसे पारी स्टती और किस तरह से सोला के बाद पीजेपी में उनका राजनीती कत बड़ा और हेमंत विश्वा अब उन्हें बड़ी जिम्मेदारी राजी की दी गई है देखे ये खास रिको असम में पिछले एक हफ़ते की माता परची के बाद आकिरकार तय हो ही गया कि कौन राजी का अगला मुख्यमंतरी ह को अपनी स्थफा सौब दिया आईये जानते हैं आकिरकार हेमंत विश्वास्तर्मा कौन है और पूर्वत्तर का चाड़क के क्यों कहा जाता है इसके साथ आपको यह भी बता दें कि हेमंत विश्वास्तरमा एक समय में कॉंग्रिस में थे लेकिन कॉंग्रिस में जब ज्यादा महत्व नहीं दिया गया यहां तक कि उन्होंने कई बार राहूल गांधी से भी बात करने की कोशिश की थी लेकिन उसका भी फायदा उन्हें नहीं मिला अगर देखने को मिला कि कॉंग्रिस पार्टी में जिस तरह से उनका अपमान हुआ और ये बात हेमंत बिश्व सर्मा बरदाश्ट नहीं कर पाए सबसे बड़ी बात तो यह है कि हेमंत बिश्व सर्मा को जिस तरह से कॉंग्रिस पार्टी में अपमान सहना पड़ा यही बात देखकर हेमंत बिश्व सर्मा ने पार्टी का साथ छोड़ दिया आपको बता दें कि हेमंत बिश्व सर्मा ब सिर्फ बड़ी जिम्मेदारी निभाई है बलकि अगर बात करें तो उन्होंने अभी तक जिस तरह से काम किया है ये बताता है कि आने वाले समय में अजब उन्हें बड़ी जिम्मेदारी जो मिली है उसका वो बहुत अच्छे डंग से पालन भी करेंगे। सबसे बड़ी बात तो यह है कि असम की जानता को अब नए मुख्य मंत्री मिल चुके हैं वहीं हेमंत विश्व सर्मा पर अब निगाहे ठीकी हैं कि जिस तरह से बीजेपी ने असम चुनाओ के समय बड़े बड़े वायदे किया हेमंत विश्व सर्मा उन सभी वायदों को लेकिन बीजेपी के जो दिगज नेताओं में शामिल रहे हेमंत विश्व यह बताता है कि अगर कुछ मिलाकर स्थितियों की मैं बात करूं तो असम के मुख्यमंत्री जो बने हैं अब वो किस तरह से अपनी जिम्मेदारियों को नवाते हैं किस तरह से काम करते हैं आने वाला समय बताएगा लेकिन अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा स्थिया अगर देखने को मिल लए थी वो असम की थी तो कि असम में मुख्यमंत्री का जो पेंच है वो पूरी तरह से फश्च चुका था और काफी समय से चर्था चर्था चर रही थी कि आखिरकार अस लेकिन अगर मैं बात करूँ बीजेपी को जो पांच राज्यों की चुनावी नतीज़े आए उनमें से कई राज्यों में जटका लगा जैसे देखा जाए तो बंगाल में बहुत बड़ा जटका लगा केरल में जटका लगा तो यह ऐसे राज्यते जहां पर बीजेपी को जटका लगा और बंगाल में तो स्थती बहुत ज़्यादा अलग देखने को मिली और सबसे बड़ी बात अगर देखा जाए तो जिस तरह से देखने को मिला कि बीजेपी ने बंगाल में जितनी ताकत लगाई थी उतना किसी अनराज्य में नहीं लगाई थी और असम की पामियाब नहीं हुए देखिए असम में सीए का मुता भी बहुत बड़ा एहम रहा अगर बात करें राहुल गांधी जब असम गये थे वहां रैली करने का था अगर उनकी सरकार असम में बनती है तो सीए लाभू नहीं होगा लेकिन लगता है राहुल और प्रियंग का जो अर्थन के और ऐसे में अब नए मुख्यमंत्री की कमान हेमंत विश्वा संभाल रहे हैं और देखते हैं कि हेमंत विश्वा असम को किस तरह से आगे और बहतर ढंक से ले जाएंगे हाला कि बीजेपी ने चुनाओं के समय बहुत बड़े बड़े बादे असम को लेकर किये लेकर कियें अब आने वाला समय बताएगा असम के जो योग कई वे बड़े जरुवर जरूरी चीजे मिलेंगी यह सारी बाते हैं इब अबत बोलाकतोंित अ did कर दो कर दो कर दो